नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है SK Technology 30 चैनल में। चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे coal india के अंतर्गत नॉर्थन कोलफील्ड लिमिटेड में जो वैकेंसी चल रही थी हेम ऑपरेटर के साथ साथ और भी वेरियस पोस्ट पे जो वैकेंसी चल रही थी उसका ऑनलाइन एप्लीकेशन का लास्ट डेट 30 मार्च 2020 रखा गया तो लेकिन अगर अभी तक आपने इसका फॉर्म फिलअप नहीं कर पाया तो कोई प्रॉब्लम नहीं, इसकी डेट को बढ़ा दिया गया, लास्ट डेट जो थी उसको बढ़ा दिया गया। तो चलिए इस वीडियो में बात करेंगे कब डेट लास्ट रखी गई है और आप कब तक अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए कहां नोटिस निकल कर आए, कंप्लीट प्रोसेस देखने वाले हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने के पहले मैं बता दूं, इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन फिलअप करने का वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और ऊपर आई बटन में मिल जाएगा। तो अगर अभी तक आपने इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन फिलअप नहीं किया तो जाकर उस वीडियो के माध्यम से आप ऑनलाइन एप्लीकेशन घर बैठे अपने मोबाइल से फिलअप कर सकते हैं। आपको कहीं बाहर जाने की जरूरत नहीं है, ना ही किसी साइबर कैफे के यहाँ पर खुलने का वेट करना है, आप सीधे अपने मोबाइल से फिलअप कर सकते हैं। तो चलिए इसके लास्ट डेट के जो सूचना निकल कर आई देख लेते हैं। तो आपको इसके Official website पर आना है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप यहां पर डायरेक्ट आएंगे। इसके बाद दोस्तों आपके सामने ऐसा पेज ओपन होता है। यहां पर आपको एक ऑप्शन मिलता है कैरियर सेक्शन का, जहां पर आपको सारी इंफॉर्मेशन मिलती है इससे रिलेटेड। तो यहां पर हम कैरियर सेक्शन में जाएंगे। कैरियर सेक्शन पे जैसे क्लिक करते हैं आपके सामने कई सारे ऑप्शन आ जाते हैं। तो यहां पर सबसे पहले आप जो भर्ती का यहां पर जो ऑप्शन मिलता है सिंपली आपको इसी पे क्लिक करना होता है। जैसे इस पर क्लिक करते हैं आपके सामने यहाँ पर जो भी इंफॉर्मेशन निकल कर आती है सारा यहाँ पर शो हो जाता है। यहाँ पर देखेंगे आपको जो सबसे पहले ही नोटिस मिल जाएगी। यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन के अंतिम तिथि के संबंध में नोटिस निकल कर आई है। ये नोटिस की बात करूं तो यहाँ पर 25 मार्च 2020 को ही नोटिस जारी कर गया है। चलिए देख लेते हैं इस कंप्लीट नोटिस में क्या है, क्या बताया गया नोटिस में। तो चलिए नोटिस ओपन करके आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर जैसे आप नोटिस डाउनलोड करके ओपन करेंगे आपके सामने कुछ ऐसा पेज हो जाएगा। यहाँ पर नोटिस देख सकते हैं। नोटिस का डेट की बात करें तो हम यहाँ पर 25 मार्च 2020 का ये नोटिस जारी हो चुका है। यहाँ पर आप आएंगे तो यहाँ पर जो सब्जेक्ट है नोटिस का, ऑनलाइन माध्यम से आवेदन करने हेतु अतिरिक्त समय अंतराल के संबंध में नोटिस आपको बताया गया। तो चलिए देख लेते हैं कौन कौन से एप्लीकेशन का डेट बढ़ने वाला है। तो यहाँ पर देख सकते हैं जो तीन एप्लीकेशन फॉर्म चल रहे थे, यहाँ पर जो पहला था जो है देख सकते हैं यहाँ पर माइंस के लिए, तो उनका लास्ट डेट यहाँ पर चौबीस मार्च दो को ही था उनके लिए। और बाकी यहाँ पर हेम ऑपरेटर की जो वैकेंसी चल रही थी उसका लास्ट डेट यहाँ पर 30 मार्च 2020 रखा गया है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर एडमिन और जो एरियस पोस्ट है उनका भी यहाँ पर 30 मार्च 2020 रखा गया था, लेकिन यहाँ पर इसमें बदलाव कर दिया गया है। जैसा कि आपको देख सकते हैं नोटिस में यहाँ पर बताया गया कि भारत सरकार द्वारा जो कोविड 19 जनित महामारी के प्रसार को रोकने हेतु जो आपको लॉकडाउन किया गया उसके अंतर्गत देखते हुए यहाँ पर बहुत सारे जो है यहाँ पर इनको मैसेज गए थे जिसके की डेट को बढ़ाई जाए, तो इन्होंने यहाँ पर स्वीकार कर लिया। उसको दृष्टिगत रखते हुए यहाँ पर इन्होंने नोटिस में बता दिया है। देख सकते हैं यहाँ पर एनसीएल द्वारा ऑनलाइन माध्यम से आवेदन हेतु एक अतिरिक्त समय अंतराल की घोषणा यथासंभव की जाएगी। दोस्तों मतलब जल्द ही आपको एक नोटिस मिलेगा इनके वेबसाइट पर जिसमें आपको बताया जाएगा कि इसका लास्ट डेट कब तक बढ़ाया जा रहा है। दोस्तों तो अभी आज इसका लास्ट डेट यहां पर पहले रखा गया था, लेकिन यहां पर डेट बढ़ा दी गई है। जल्द ही आपको नोटिस मिल जाएगी आज या कल तक आपको नोटिस मिल जाएगी कि लास्ट डेट कब तक बढ़ाया गया, तो आप आसानी से इसको एप्लीकेशन फिलअप कर सकते हैं या नोटिस आपको जल्दी भी मिल जाएगी। तो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं। अगर अभी तक आपने फिलअप नहीं किया है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, यहाँ पर लास्ट डेट इंक्रीज की जाएगी, हंड्रेड परसेंट यहाँ पर नोटिस के अकॉर्डिंग बताया जा चुका है। तो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं। अगर आप खुद से फिलअप नहीं कर पाते तो यहाँ पर आपको डेट बढ़ा दिया गया, आप आसानी से फिलअप कर सकते हैं। लेकिन अगर आप खुद से फिलअप करना चाहते हो तो बड़े आसानी से फिलअप अपने मोबाइल से घर बैठे कर सकते हैं। वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और ऊपर आई बटन में मिल जाएगा, तो आप जो है जाकर उसको फिलअप कर सकते हैं। और बाकी यहाँ पर इंफॉर्मेशन देख सकते हैं, यहाँ पर जल्दी आपको नोटिस द्वारा इनको डेट सूचित कर दिया जाएगा। आप वेबसाइट पर बने रहिए और साथ में मेरे चैनल को ज्वाइन करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिससे आपको इससे रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन मिलती रहे। साथ ही साथ सभी प्रकार के जॉब अपडेट आपको मिलते रहे, सभी प्रकार की इंफॉर्मेशन आपको मिलती रहे जॉब से रिलेटेड। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर कर दीजिए, और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर जरूर करें, साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।